कि पूटर विदार्ट्यूं मैं अन्हें सुप्षार माइन्हो लूर्प शार्मा गुनापके सामने हजिरूं कल हमने समाजवाद के विशेष्था अर्थ विकास के बारे में पढ़ा था आज हम इसके गुण दोफ्त के बारे में पढ़ेंगे तो गुण क्या है समाजवाद म समाजवाद में पहला गुण है कि यह वेक्ति वा समाज दोनों के हितों का समान रूप से द्यान रखता है जैसे इसको पता है कि यदि वेक्ति से समाज बनता है यदि वेक्ति के हित पूरे हो गए और वेक्ति के हितों का हम द्यान रखेंगे तो वेक्ति से ही समाज बनता है दोइन दोनों की हितों का समानरूक्षी में अधान की दियानु रिखता है या है sammiefad दोनों के実 को στοon क्या सीरे मिवेशन लेक μας दीपरेखके दोइता संपति को नहीं पर देता है वह इसके पर दोस्त्वाद समाझल के दोश consequently बतwoông सहा है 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 समाज में समानता के लिए और दूसरा समयवाद है वह वर्ग संगर्ष को बढ़ावा देता है तो यह क्या है इन दोनों के दोस्तों को दूर करने के लिए प्रेचिन तीसरा जो इसका गुण वह है कि वेक्तितों के विकास के लिए आर्थिक सामाजिक वर नागरिक स्वतंत्र करता है वेक्तिकों प्राथ होने चाहिए यह नीजी संपत्य को समाज की हित्में शीमित रखना चाहिए और जो जिसके पास नीजी संपत्य है वह क्या करता है समाज करें के बना चाहिए उस संपत्य को समाज के लाप में लगा देना चाहिए धर्म में नेत्थिक्ता को स्विकार कर मानव जीवन को व्यभश्टते करता है जो समynchronाब है फिर्वी लोग उस व्यजिविन को फॉन्जिजा नंती नहीं पुंजिवाद में नेतिक्ता गहा कोई रोल होता है लेहीं समाजवाद धर्म को भी मानता हूँ नेतिक्तितक इन दोनों को इस विकारकर मानवुक्तित करता है आफिक नितिक्षत्त के सत्ता करता आएटिक यह सामाजवद में बाढ़ता लुद्ती त्राश द्रंद हो छकुझ को भी वह जंता में बाड़ता है इसलिए दुन्लों का क्या होकता है। यह नहीं कहता कि सत्ता किसी एक वेक्ति के हातों में केंदित होना चाहिए इनके अनुसार सत्ता क्या होना चाहिए वी केंदिक्रण होना चाहिए सत्ता है वह सरकार जो सरकार वह किसके परती उत्तरदाई रहा हुँना चाहिए जनता दुलारा निर्वाचित संस्थ के परती उत्तरदाई होना चाहिए आठवा है समाजवाद का मुख्य रोल ही क्या है मुख्य जो आधार क्या है वो है समाजवाद यह करता है कि जो भी समाजवाद में क्या दोस है कि समाजवाद में क्या दोस है पहला दोस यह कि कोई सपष्ट विचारदारा नहीं है जैसे यह सपष्ट विचारदार है कैसे जैसे कुछ समाजवादी तो राष्ट एकरण पर बल देते हैं और निंजी शright tehd कंप नेनंत्र रहा चाहिए कि सिम्हा तक रखा जहें इस पर वी लागbek सकता है q 1 दूसरे इसका दोसरी के विरोधी तत्तुको प्रज्च को भी तो नियंत्रण होना चाहिए इसलिए नुझाजबाद है उत्पादन और वीत्रण प्रज्य का नियंत्रण होना चाहिए यिजि एक दूसरे किया है को इसलिए अश्तान दिया किसमाजवाद अब मानना थो तो दूनों चीज एक शाहत नहीं हो सकती तीसरा है प्राकर्तिक संभावनों की विरुद्ध यह विचार धरा समानता पर आदरित है जाको समाजवाद मुख्य तक किस पर आदरित है समाजवाद समानता पर और प्रकर्तिक दृष्टी से सब्वे मनुस्य समान नहीं है हम अपने घर में देख ले अपने जितने भी भा गुदुकेया सब्सक्रीफ करता थी तो इपनी अपने पर सब्सक्राइब करने का मैसे माम का सब्सक्राइब दिन राहत मैनेट करता है प्रिश्रम करता है और इसके बाद अगर संपत्ति अर्जित करता है तो हम तो यह करते हैं कि उनको अपनी से असारु पोकरने का अधिकार होना चाहिए जिन समाजवाद क्या करता है कि काम कोई भी करो और मिलके सारे उसका उभूग करेंगे संपति का तो इस यह क्या होता है कि जो वक्ति एकर्मन ने है आल सी है उन वेक्तियों में उनकी संपति बांड देता है वो क्या है उचित नहीं है भाई जो काम करें वो ही खाए लेगनी स प्रिष्ट व्यवस्ता को स्रंक्षन समाजवाद मेरा जय का प्रियों करते हैं जितने भी सरकारी लोगों को ज्यदा लाब दो जैसे मान लो समाजवाद में कर दिया कि जैसे वी-पियल लोग है उनको कोई राशी दी जा रही है तो सबसे पहले इनोकर सा क्या करेंगे यह सुचेंगे मेरी परिवार के ऐसे कितने लोग है जिनको मैं वी-पियल की स्रेड़ी में सामिल कर लूँ तो उनको जदालाव देते में बांद के रख देते उस फाइल कोई आगे नहीं चलाते यह भी बढ़ जाती और ब्रिष्टाचार बढ़ता ही क्योंकि पैसे के बिना यह नोकर साय काम नहीं करना चाहते इसलिए यह जो विवस्ता है यह ब्रिष्टाचार को सरंक्षन देता है अगला है वोगता के हितों लुक्षार को नुक्सान धेको इसमें उत्पादतां पर किसा अधिकार होते है रात यह का अत्akes टिकार होता है और आता वुपड़ के संप्रभू तो जाती है अव्रचा जो जो चीज बना तो आफके है जो कुस भी अभ इत बताती हो चुका उस आ थे कह पूरी करनी होती ह यहां की होता है कि यहां थो पादन की आरजये ने उसी यह हमें अपनी आफ शिक्ता पुरी करनी होती है तो क्या होता है नुकसान होते हैं तो विदारतिव यह था अपने समाजवाद के गुनोर दोस्त अगले वीडियो में नए अध्याई के साथ धन्यवाद